Afternoon everyone, hello everyone. थोड़ा सा लेट हो गए हम, बट दैट्स ओके, देर आए दुरुस्त आए वाली बात है। अच्छे से पढ़ाई करेंगे। ये चैप्टर तुम लोगों ने मुझसे बोला था कि मैम ये वाले चैप्टर का एक बार रिवीजन करा दो, तो बच्चों मैं आपके लिए ये चैप्टर का रिवीजन कराने आ गई हूँ। So everyone I am live now. <laughs> अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। काव्या, रूबी एंड ये जितने भी लोग हैं, सुभाष, रूबी ने तो ऐसे लग रहा है बिल्कुल फ्लड कर दिया है कमेंट से। हाँ, गुड आफ्टरनून, हेलो आरू, हाय कर, हाय करंत। यार आपका नाम ना थोड़ा सा डिफिकल्ट है मेरे लिए, ठीक है। एनीवेज यार अपने दोस्तों को बोल दो फटाफट से वो आ जाएं ताकि हम ये चैप्टर क्विकली शुरू करें। जैसा कि आप देख पा रहे हो चैप्टर में लिखा है excretory products and their elimination zero one। इसका मतलब ये चैप्टर भी हम दो दिन में करेंगे बच्चे, आज और कल। आज इंट्रोडक्शन होगा चैप्टर का, जो भी ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम के जो पॉइंट्स हैं वो सब हम रिवाइज करेंगे। कल वाली क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होगी बच्चे, क्योंकि कल वाले क्लास में बहुत कॉन्सेप्ट्स होने वाले हैं। ओके, आ, क्या प्रशांत क्या बोला आपने? एनीवेज हेलो एवरीवन, हेलो यार जल्दी से शेयर कर दो वीडियो को अपने ग्रुप्स में, सबको पता चल जाना चाहिए कि मैम जो है ये चैप्टर लेकर आ चुकी हैं आप बच्चों के लिए, ताकि आप अच्छे से इसको रिवाइज कर सको। Okay, and we can then we can then after that you know have a quiz on this chapter. Although physiology आपको पता है, आपको मैंने पहले भी बताया कि ह्यूमन फिजियोलॉजी जो है वो मेजर चंक है इसका, है ना, मेजर चंक है of the NEET exam. Twenty percent weightage जो है बच्चे इसी का होता है। तो अब अब तुम देख लो कि क्या करना है तुमने, क्या तुम्हें ये प्रॉपरली करना है कि नहीं करना है, प्रॉपरली तुम्हें ह्यूमन फिजियोलॉजी की तैयारी करनी है या नहीं। क्योंकि भाई अगर ह्यूमन फिजियोलॉजी की तैयारी, स्पेशली ये चैप्टर बहुत कंफ्यूजिंग चैप्टर है ये, इसमें जो कंसेप्ट्स मैं कल कराने वाली हूँ, आज वाले से क्या होने वाला है, आज वाले से बेटा जो भी ऐसे छोटे मोटे पॉइंट्स हैं ना जो आप भूल जाते हो ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में, ऑस्मो रेगुलेशन के बारे में, ठीक है, ये सारी चीज़ें आज बताऊंगी मैं, ठीक है। और बाकी जो वो रह जाएंगी ना जहाँ पे आपका वो होता है, हाँ सो हाँ भाई वो थोड़ा सा मैंने ना हड़बड़ी में, क्योंकि क्लास लेट हो रही थी तो हड़बड़ी में मैंने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी। हाँ तो मैं कह रही थी कि आज जो कॉन्सेप्ट्स हम लोग करेंगे वो ज़्यादातर ऐसे होंगे जिससे छोटे क्वेश्चंस आते हैं, आ भी सकते हैं नहीं भी आ सकते, बट कल जो कॉन्सेप्ट्स हम करने वाले हैं उससे 100% क्वेश्चंस आएंगे बच्चों। ऑल्सो उस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको आज का लेक्चर देखना पड़ेगा, तो पूरा रिलेटेड है, ठीक है। अच्छा, जिनको भी डाउट है उन बच्चों को पता है ना कि उनको कहाँ पूछना है। ये मेरा टेलीग्राम आईडी है बच्चों, यहाँ पे 12 सितंबर तक मैं आपके साथ हूँ। जो भी जूलॉजी के डाउट्स हैं आप यहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हो। ये मेरी टेलीग्राम आईडी है, मैं यहाँ पे आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दूंगी। चलो तो अब हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो यहाँ पे है बच्चे वो है ऑस्मो रेगुलेशन का। ऑस्मो रेगुलेशन का मतलब क्या होता है? ऑस्मो रेगुलेशन का मतलब होता है वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट्स का बैलेंस। बैलेंस किसका बैलेंस बोला मैंने? Balance between water and electrolytes, और आई कैन से सॉल्यूट्स, ठीक है। अब हमारे लिए ज़्यादा करेक्ट टर्म हो जाता है सॉल्यूट, क्योंकि सिर्फ इलेक्ट्रोलाइट्स नहीं होते और भी हमारे पास, अरे देखो फिर, ठीक है। तो जैसे सोडियम क्लोराइड एक इलेक्ट्रोलाइट है, बट एल्ब्यूमिन प्रोटीन भी ऑस्मोरेगुलेटरी प्रोटीन है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि वाटर और सॉल्यूट के बैलेंस को ऑस्मोरेगुलेशन कहते हैं। जो भी एनिमल्स अपने बॉडी का ऑस्मोलैरिटी मतलब सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन मेंटेन करते हैं उनको हम कहते हैं ऑस्मोरेगुलेटर। जिन एनिमल्स की ऑस्मोलैरिटी मतलब कि बॉडी फ्लूइड में, ब्लड में सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन चेंज होता है with respect to the environment, उनको हम कहते हैं ऑस्मोकॉन्फर्मर। सो कॉन्फर्मर्स में osmolarity inside body changes according to osmolarity of the surrounding medium. मतलब अगर एक फिश जो है वो फ्रेश वाटर में है, ठीक है, तो वो कैसे अपने बॉडी के ऑस्मोलैरिटी को मेंटेन करेगी? उसके बॉडी में जो ब्लड है उसकी ऑस्मोलैरिटी चेंज होगी with respect to the water outside. अगर कोई फिश ओशियन में है, मरीन वाटर में है, तो उसके ब्लड में जो सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन होगा जिसको हम ऑस्मोलैरिटी कहते हैं, that will change with the changing water outside, ठीक है। तो वो कॉन्फर्मर है जितने भी मरीन इनवर्टिब्रेट्स हैं, ठीक है। Hagfish which is a vertebrate. तो यहाँ पे मैं आपके लिए एक, यहाँ पे एक नई चीज़ बताना चाहूँगी, that it is the only vertebrate osmoconformers. जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं ना बच्चों, वो सारे के सारे रेगुलेटर्स होते हैं एक्सेप्ट फॉर हैगफिश, मिक्सिन, ठीक है बच्चे। हाँ, इतनी बात समझ आई तुम लोगों को? देखो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ ऑस्मोलैरिटी का मतलब समझना। ऑस्मोलैरिटी का मतलब होता है ब्लड में, बॉडी फ्लूइड में सॉल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन, सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन। उसी को जब मेंटेन करना होता है विथ रेस्पेक्ट टू वाटर, तो उस बैलेंस को हम ऑस्मो रेगुलेशन बोलते हैं। कुछ एनिमल्स वो रेगुलेट नहीं कर पाते, उनके बॉडी का सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन चेंज होता है with respect to outside environment, हमारा चेंज नहीं होता। So osmolarity inside body change remains constant different from the surrounding medium. बाहर कुछ भी हो रहा हो, अगर मैं डाइव करने के लिए ओशियन में चली जाऊं तो बाहर का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, बाहर के पानी का, लेकिन मेरे बॉडी का अंदर तो वही रहेगा। तो ह्यूमंस में इनफैक्ट, ठीक है, ऑस्मोलैरिटी होती है 300 मिली ऑस्मोल्स पर लीटर, ठीक है। तो milli osmole per litre is the osmolarity unit. तो जितने भी फ्रेश वाटर इनवर्टिब्रेट्स हैं, bony fishes, amphibian, reptile, birds and mammals, all of us are osmoregulators. तो देखो एक ये ग्राफ है जहां पे वाई एक्सिस पे इंटरनल ऑस्मोलैरिटी दी है, मतलब बॉडी के अंदर, और बाहर की ऑस्मोलैरिटी एक्स एक्सिस पे दी है, ठीक है, एक्सटर्नल ऑस्मोलैरिटी। तो आप देख पा रहे हो कि जेली फिश में क्या होता है, जेली फिश में जैसे जैसे बाहर की ऑस्मोलैरिटी बढ़ेगी बॉडी के अंदर भी चेंज आएगा, है ना, बॉडी के अंदर भी चेंज आएगा। लेकिन एलिफेंट में देखो क्या है, एलिफेंट में बाहर की ऑस्मोलैरिटी बढ़ रही है लेकिन एलिफेंट के बॉडी के अंदर की ऑस्मोलैरिटी कांस्टेंट है, बाहर कुछ भी होता रहे अंदर कुछ नहीं होना, ठीक है। This is what the meaning of osmoregulation is, ठीक है। तीन ऐसे नाइट्रोजनस वेस्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो हमारा जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है ना, वो नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट करता है। और नाइट्रोजनस वेस्ट कहाँ से आते हैं? मेटाबॉलिक वेस्ट होते हैं, जितने भी मेटाबॉलिक रिएक्शंस चल रहे हैं उसका वेस्ट होता है। तो there are three types of excretory products, it can be ammonia, it can be urea और यूरिक एसिड। अलग अलग एनिमल्स में अलग अलग है। तो अमोनिया, जब कोई एनिमल अमोनिया का एक्सक्रीशन करता है तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं अमोनोटेलिज्म। अमोनिया जो है it is very very toxic और इसको रिमूव करने के लिए बहुत सारा पानी चाहिए, requires large amount of water for removal. और अमोनिया जो है आयंस के फॉर्म में रिमूव होता है। तो अब आप खुद सोचो, मैं एक टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म हूँ, मेरे पास दुनिया भर का पानी अवेलेबल नहीं है। जो एनिमल्स पानी में रह रहे हैं उनके पास बहुत सारा पानी है, ठीक है, तो वो जो है अमोनिया एक्सक्रीट कर सकते हैं, they have a lot of water. तो इसीलिए bony fishes, aquatic amphibians, aquatic insects जो हैं ये सब क्या करेंगे, अमोनोटेलिज्म शो करेंगे, they are ammonotelic. बात आती है यूरिया की। यूरिया जो है अमोनिया से कम टॉक्सिक है, एक्सक्रीशन is ureotelism. इसको रिमूव करने के लिए थोड़ा सा कम पानी चाहिए, ठीक है। बट होता क्या है, ह्यूमंस भी क्या है ना, ह्यूमंस देखो एग्जाम्पल देखो, marine fishes, terrestrial amphibians, mammals including humans. मतलब मैं भी क्या हूं, मैं भी यूरियोटेलिक हूँ, ठीक है, तो अगर मैं यूरियोटेलिक हूँ तो मेरे अंदर क्या होता है, जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो तो अमोनिया है, अमोनिया ही बनता है एज अ वेस्ट प्रोडक्ट, तो वो अमोनिया को लिवर में कन्वर्ट किया जाता है इनटू यूरिया। तो अभी हम इस प्रोसेस को भी देखेंगे, यूरिया साइकिल भी देखेंगे, ठीक है। बट जितने भी एनिमल्स हैं जो यूरिया एलिमिनेट करते हैं उनके अंदर ये प्रोसेस होता है, ammonia is converted to urea in their liver. बात आती है यूरिक एसिड की। यूरिक एसिड ऐसे एनिमल्स एलिमिनेट करते हैं जिनको पानी मिलता ही नहीं है। मेरे को तो थोड़ा बहुत मिल जा रहा है ना, जिनको पानी नहीं मिल रहा, जैसे कि reptiles, birds, land snails, insects, इनको मुश्किल से पानी मिलता है। तो अब जितना भी पानी मिल रहा है उसको वो एलिमिनेट तो नहीं करेंगे ना, उनको तो कंजर्व करना है, तो वो कंजर्व करके रखते हैं एंड there by ये क्या करते हैं, ये अपने वेस्ट प्रोडक्ट को यूरिक एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं, which is least toxic out of three. तो सबसे ज़्यादा टॉक्सिक हो गया ammonia, followed by urea, followed by uric acid, ठीक है। फिर क्या होगा, इसको एलिमिनेट करने के लिए सबसे कम पानी चाहिए and it is eliminated in form of pellets. यार वो देखी है ना, कबूतर की बीट देखी है ना, वो पेलेट्स मतलब ड्राई और सेमी सॉलिड टाइप की होती है, ठीक है, उसी को पेलेट्स कहते हैं। हाँ जी, तो बच्चों क्या आप लोगों का चल रहा है, इसने किसी ने सवाल पूछा इस वैल्यू किडनी में मेड्यूला में, क्या करंत क्या पूछा, सम, आपका क्वेश्चन मुझे समझ नहीं आया, तो प्लीज़ बच्चे एक बार दोबारा अपना क्वेश्चन रिव्यू करो, ठीक है। तो ये ध्यान रखना बच्चों, इस पूरे टेबल में एग्जाम्पल्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो अब आ गया भाई यूरिया साइकिल, जिसको हम और क्या कहते हैं, ऑर्निथिन साइकिल या क्रेब्स हैंसलेट साइकिल। इसमें क्या होता है, ammonia is converted to urea, high. लेकिन अब यहाँ पे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये पूरा साइकिल आपको रटना नहीं है, जो क्वेश्चंस आएंगे मैं वो क्वेश्चंस आपको बता रही हूँ। क्वेश्चन क्या आएगा कि भाई ये साइकिल कहाँ होता है, इन लिवर, ठीक है, लिवर में कहाँ हो रहा है, लिवर के सेल्स में, हेपेटोसाइट्स में, ठीक है। हेपेटोसाइट लिवर सेल के अंदर कहाँ, तो लिवर सेल के अंदर दो जगह होता है, माइटोकॉन्ड्रिया एंड साइटोप्लाज्म। तो ये साइकिल जो है ये दो जगह चलती है, ठीक है। तो ये वाली जो साइकिल है, येलो वाली जो साइकिल नज़र आ रही है ना, वो माइटोकॉन्ड्रिया में चल रही है, और जो बाहर ब्लैक वाली साइकिल है वो चल रही है हेपेटोसाइट के साइटोप्लाज्म में। तो ये क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आएगा कि भाई कितना एटीपी यूज होता है, तो एटीपी के ऊपर क्वेश्चन आएगा। तो देखो क्या है, यहाँ पे एक एटीपी यूज हुआ, ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे दो एटीपी यूज होता है, तो टोटल एटीपी होता है थ्री एटीपी यूज्ड।
ठीक है, थ्री एटीपी यूज होता है, ठीक है, ऑफ विच टू होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, एक होता है साइटोप्लाज्म में, ठीक है। ये क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आएगा बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से क्या आ सकता है कि ये जो ऑर्निथिन है, ornithine is an amino acid जो कि प्रोटीन में नहीं बनाता बट अमाइनो एसिड है, तो ये ऑर्निथिन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाता है और फिर ये सिट्रुलिन में कन्वर्ट होता है, तो सिट्रुलिन भी एक अमाइनो एसिड है जो कि प्रोटीन नहीं बनाता बट अमाइनो एसिड है, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर आके फिर कन्वर्जन करता है। सो ऑर्निथिन माइटोकॉन्ड्रिया को एंटर करता है, सिट्रुलिन माइटोकॉन्ड्रिया से बाहर निकलता है एंड साइकिल कंटिन्यू होती है। तो ये सारे कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जाएंगे। और फिर हम क्या करते हैं, अल्टीमेटली हम लोग अमोनिया को कन्वर्ट कर देते हैं। देखो यहाँ पे ये अमोनिया है, अमोनिया को कन्वर्ट कर देते हैं इनटू यूरिया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आएगा, लास्ट क्वेश्चन जो यहाँ से आ सकता है कि यूरिया कहाँ बनता है? Urea formed in cytoplasm. Urea कहाँ बना? यूरिया बनता है साइटोप्लाज्म में। तो ये कुछ क्वेश्चन है बच्चों जो आपसे पूछा जाएगा, ध्यान रखना। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि अलग-अलग एनिमल्स के पास क्या है, अलग-अलग एनिमल्स के पास, yes Vedanta you are correct, toxic की बात हो रही है, हाँ टॉक्सिसिटी सबसे ज्यादा ammonia followed by urea followed by uric acid. Next आता है कि अलग-अलग एनिमल्स के पास अलग-अलग एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, तो एनसीईआरटी में के बेसिस पे ये टेबल मैंने बनाया है, तो ये टेबल आप याद कर लेना एज इट इज, क्योंकि ये एनसीईआरटी के बेसिस पे है बच्चे, ठीक है। तो प्लैटी हेलमिन्थस जैसे flat worms, planaria, rotifers, some annelids, not all, कुछ एनालिड्स, सेफेलोकॉर्डेटा जिनका, अ, सेफेलोकॉर्डेटा मतलब जिनके हेड से लेके टेल तक नोटोकॉर्ड होता है, एम्फिऑक्सस, इन सब में प्रोटोनेफ्रीडिया या फ्लेम सेल है, ठीक है। फिर बात आती है अर्थवॉर्म और बाकी एनालिड्स, ठीक है, अर्थवॉर्म भी एक एनालिड है, इसके साथ साथ जो बचे हुए एनालिड्स हैं उनके पास नेफ्रीडिया है एज द एक्सक्रीटरी वेस्ट, ठीक है। फिर आता है इंसेक्ट एंड कॉकरोचेस, इनके पास मेल्फीजियन ट्यूब्यूल है। बाकी आर्थ्रोपोड्स के पास एंटेनल ग्लैंड या ग्रीन ग्लैंड है, और इस पे अक्सर क्वेश्चन आया हुआ है। फिशेज, एम्फीबियंस, एमनियोट्स, एमनियोट्स मतलब एमनियोटिक सैक जिनमें बनता है, तो मेरे अंदर भी बनता है, रेप्टाइल बर्ड्स में भी बनता है, उनके हमारे पास किडनी होती है। अच्छा, अर्थवॉर्म का केस ना बहुत ही पेक्यूलियर है, क्योंकि अर्थवॉर्म ना बहुत ही अलग टाइप का है, ठीक है। अर्थवॉर्म को जब कम पानी मिलेगा ना, less water and more water, ठीक है, तो भैया चीजें बदल जाएँगी। तो अब आप खुद बताओ कि जब अर्थवॉर्म के पास बारिश का मौसम है, अर्थवॉर्म बाहर घूमता हुआ नजर आता है, तो जब अर्थवॉर्म के पास बहुत सारा पानी अवेलेबल होगा तो वो क्या एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट एलिमिनेट करेगा, अमोनिया, यूरिया या यूरिक एसिड। और अगर कम पानी है, जैसे गर्मी का दिन है, ठंडी का सीजन है, तब क्या एलिमिनेट करेगा? ये क्वेश्चन आ चुका है, बताओ क्विकली बताओ कि भाई अर्थवॉर्म के पास जब ज़्यादा पानी है तो वो क्या वेस्ट एलिमिनेट करेगा, कम पानी है तो क्या वेस्ट एलिमिनेट करेगा। बच्चों क्विकली बताइए मुझे, सिंपल क्वेश्चन, अगर आपको पानी वाला कॉन्सेप्ट समझ आया तो ये हो जाएगा। क्विकली बताओ, बारिश के मौसम में तुम्हें केंचुए नज़र आते हैं ना, तो बारिश का मौसम मतलब बहुत सारा पानी, तो उनका एलिमिनेट, इनका जो वेस्ट है वो बदल जाता है, एक्सक्रीटरी वेस्ट, वेयरस कम पानी में अलग होता है। हम्म, क्विकली बताओ, क्विकली, ज़्यादा पानी में ये क्या एलिमिनेट करेंगे? जब बारिश का मौसम है तब ये क्या एलिमिनेट करेंगे? हम्म, क्विकली बताइए मुझे। ज़्यादा हो तो अमोनिया, बहुत ही अच्छा, और कम हो तो, चलो तो सुभाष और अनीशा ने तो सही जवाब दिया है, ठीक है। तो आ, क्या एलिमिनेट करेगा जब पानी कम हो जाए? कुछ लोगों ने आंसर दिया है, but I want a decent correct answer. More है तो अमोनिया, चलो ठीक है, मोर है तो अमोनिया। फिर उसके अलावा कम हो तो, बारिश के मौसम में तो फ्रॉग दिखते बेटा, ये भी दिखता है, ठीक है। तुम बारिश के मौसम पे मत जाओ, तुम ये बताओ कि ज़्यादा पानी है तो क्या होगा। हम्म, चलो कुछ लोग less water eliminate urea, thank you Anisha, तब से सब लोग यूरिक एसिड बोल रहे थे। बेटा अर्थवॉर्म जो है वो एक्चुअली पानी पसंद करता है, तो ऐसा कभी नहीं होगा कि एकदम ख़त्म हो जाएगा पानी, कम पानी है, ख़त्म नहीं हुआ है, चिड़िया ऊपर उड़ रही है, उसको ऊपर पानी नहीं मिलेगा, तो वो यूरिकोटेलिक है। इस और ये अगर ज़्यादा पानी है तो अमोनोटेलिक, और अगर कम पानी है तो यूरियोटेलिक हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। यूरिक नहीं होगा, यूरिक नहीं होगा। फिर हम बात करते हैं अपने बारे में, एनसीईआरटी का डायग्राम है तो भैया हमारे पास एक पेयर किडनी है, ठीक है, ये हो गई एक पेयर किडनी। किडनी के ऊपर एड्रेनल ग्लैंड होता है, जिसको हम, क्योंकि किडनी के ऊपर है तो इसको हम सुप्रारीनल भी बोलते हैं, लेकिन इस चैप्टर में हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस लोकेशन देख लो, ठीक है। मैंने तुमको केमिकल कोऑर्डिनेशन ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। उसके बाद देखो दोनों किडनी से एक एक यूरेटर निकलता है, और ये यूरेटर कहाँ खुलता है, into a single urinary bladder, जो कि यूरेथ्रा के थ्रू बाहर खुल जाता है, ठीक है। सो यूरिनरी ब्लैडर में यूरिन स्टोर होता है और ये यूरिन फिर यूरेथ्रा के थ्रू हम लोग बाहर एलिमिनेट कर देते हैं। क्योंकि हम ह्यूमंस हैं तो हमारे यूरिन में यूरिया होता है, ठीक है। फिर क्या है, देखो ब्लड सप्लाई समझो, हमारा हार्ट और हमारा किडनी, प्लीज ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। अगर कल, अगर कल आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझना है ऑफ, ऑफ डबल, क्या कहते हैं उसको, counter current mechanism of urine formation of auto regulation of kidney, ये तीन ऐसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, ऐसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स जो आप तभी समझ पाओगे जब आप हार्ट और किडनी का रिलेशन समझोगे। तो ये है तुम्हारा हार्ट, ठीक है, इसके चार चेम्बर्स होते हैं। यहाँ से जो अयोटा निकलती है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है ना, लेफ्ट वेंट्रिकल से जो अयोटा निकलती है वो यहाँ पे आती है in the form of dorsal aorta, क्योंकि हार्ट के पीछे, हार्ट के डॉर्सल साइड से हमारा अयोटा निकलता है। अगर अच्छे से डायग्राम देखोगे तो देखा है ना, हमेशा हार्ट के पीछे अयोटा चला जाता है, because हमारा अयोटा डॉर्सल है, हार्ट के पीछे होता है। तो ये आया। अब ये डॉर्सल अयोटा जो है ये डिवाइड कर जाएगी इनटू रीनल आर्टरी और दोनों किडनी में एंटर कर जाएगी ब्लड लेकर। ये रीनल आर्टरी आगे चल के बन जाती है एफेरेंट आर्टीरियोल, ठीक है, हर एक, हर एक नेफ्रॉन के पास जाएगी, एफेरेंट आर्टीरियोल बनेगी। फिर इससे बनेगा a tuft of capillaries glomerulus, and फिर ग्लोमेरुलस जो है वो ब्लड लेकर निक-, वहां से ब्लड लेकर कौन निकलेगा, ईफरेंट आर्टीरियोल, ठीक है। ईफरेंट आर्टीरियोल से बनती है वासा रेक्टा, ये अच्छे से देख लो। और फिर vasa recta finally opens into the renal vein, दोनों किडनी से रीनल वेन निकल कर चली जाएगी into the inferior vena cava, और ये inferior vena cava into the right atrium. पूरा सर्कुलेशन यहाँ पे देख लो, अयोटा से डॉर्सल अयोटा, डॉर्सल अयोटा से एफर रीनल आर्टरी, रीनल आर्टरी से एफरेंट आर्टीरियोल, हर एक नेफ्रॉन के पास, किडनी में और क्या है हमारा स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट वही है ना, नेफ्रॉन है, ठीक है। फिर afferent arteriole gives rise to a tuft of capillaries called as glomerulus. Glomerulus से ब्लड लेकर कौन निकलेगा, efferent. Efferent forms the vasa recta which runs parallel to the loop of Henle. Vasa recta opens into the renal vein and ultimately the inferior vena cava, which then drains into the right atrium of the heart. Simple, ठीक है। हम्म, फिर हम बात करते हैं एक एक करके। देखो सबसे पहले है किडनी। तो किडनी जो है एक पेयर है, रेडिश ब्राउन कलर का है, बीन शेपेड है, ये सब तुमको ऑलरेडी पता है। एनसीईआरटी कहती है कि 10 से 12 सेंटीमीटर लंबाई है, चौड़ाई कितनी है 5 टू 7 सेंटीमीटर एंड थिकनेस कितना है 2 टू 3 सेंटीमीटर।
एक किडनी का वेट कितना होता है? 120 से 170 ग्राम, ठीक है। Nephron structural and functional unit of kidney, yes, ठीक है। लोकेशन, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है बच्चा, कहाँ लोकेटेड है किडनी तुम्हारी? तो ये वाला डायग्राम, इधर वाला डायग्राम देखो, अब आपको क्या नजर आ रहा है? ये है हमारे thoracic vertebra, vertebral column, thoracic vertebra number 10, 11, 12 और फिर लोअर बैक के वर्टिब्रा शुरू हो जाते हैं लंबार 1 2 3 4 5। तो 12 थोरेसिक वर्टिब्रा होते हैं, 5 लंबार वर्टिब्रा होते हैं। तो लोकेशन कहाँ है? Between T twelve and L three. Thoracic vertebra number 12 से लेके लंबार वर्टिब्रा नंबर 3 के बीच में किडनी लोकेटेड है, वर्टिब्रल कॉलम के दोनों साइड। डॉर्सल साइड पे किडनी इधर नहीं होती, किडनी बैक साइड पे होती है, between the levels of T twelve and L three, both sides of the, uh, vertebral column. And thorax में किडनी घुसा दिया तुमने, थोरैक्स में है, थोरैक्स में बेटा दिल है तुम्हारा, इसोफेगस है, लंग्स है, उसके अलावा कुछ नहीं है, बाकी सब उसमें है, अ, एब्डोमिनल कैविटी में, ठीक है। और इसको प्रोटेक्ट कौन करता है? जैसा कि आप देख पा रहे हो, हमारी किडनी को प्रोटेक्ट करता है वर्टिब्रा नंबर 11 एंड 12। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ पेयर वर्टिब्रा जो है, the floating, sorry the ribs, sorry ribs, floating ribs, ठीक है, eleventh and twelfth pair of floating ribs, उनका काम यही है कि वो किडनी को प्रोटेक्ट करे, ठीक है, ये उनका फंक्शन है। नाउ ये जो किडनी है ना, it is close to the dorsal wall of abdomen, मतलब पीछे की साइड है। It is covered by peritoneum on ventral side only. मतलब क्या है, देखो ये एक ऐसा टर्म है जिसका मतलब कई बच्चों को समझ नहीं आता, अच्छे से समझो। सपोज आप मेरे को इस साइड से देख रहे हो, ये मेरा डॉर्सल वॉल है, ये मेरा वेंट्रल वॉल है, तो मेरी किडनी जो है वो डॉर्सल वॉल से चिपकी है। तो मैं बनाऊं एक बार, ये हो गया डॉर्सल वॉल, ठीक है, ये हो गई मेरी किडनी, ये किडनी ऐसे डॉर्सल वॉल से चिपकी हुई है। तो आपको पता है ना कि हमारे जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं they are covered by peritoneum, ठीक है, तो kidney is also covered by peritoneum. लेकिन किडनी का जो डॉर्सल साइड का स्ट्रक्चर है, जो सरफेस है, इट इज चिपका हुआ to the dorsal wall of abdomen, मतलब कि जो कवरिंग है वो डॉर्सल साइड पे नहीं हो पाती, सिर्फ वेंट्रल साइड पे होती है। So peritoneum is present only on the ventral side, peritoneum on ventral side. और इसी, इसी चीज को हम कहते हैं, इसी अरेंजमेंट को कहते हैं हम रेट्रोपेरिटोनियल। नहीं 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 आयत रुको, किडनी की क-, भाई जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं they are covered by peritoneum. जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं, तो हम पेरिटोनियम की बात कर रहे हैं। अब्डोमिनल कैविटी में स्टमक हो, स्टमक में बाहर होता है ना सेरोसा, पूरे एलिमेंट्री कनाल में क्या है वो, वो भी आउटर मोस्ट कवरिंग है, पेरिटोनियम का कंटिन्यूएशन है। किडनी में भी outer most cover, outer most जो लेयर है, जो कि एक, सो बेसिकली अब इंटेस्टाइन स्टमक सब पास पास है ना, दोनों चिपकने नहीं चाहिए आपस में, तो उनको अलग करके कौन रखता है, पेरिटोनियम। इसी तरह पेरिटोनियम किडनी को भी कवर करता है ताकि कोई और ऑर्गन इसके साथ आके चिपक ना जाए, ठीक है, समझे। तो पेरिटोनियम सिर्फ वेंट्रल साइड पे है, इसको हम कहते हैं रेट्रोपेरिटोनियम, ठीक है, अरेंजमेंट। लेफ्ट किडनी जो है वो थोड़ी सी ऊपर होती है राइट किडनी से। इसका कोई रीजन बता सकता है कि भाई लेफ्ट किडनी राइट से ऊपर क्यों है? दोनों सेम पे भी हो सकता था ना, बट लेफ्ट, लेफ्ट वाला इज स्लाइटली ऊपर, या मैं कह सकती हूँ राइट वाला थोड़ा सा नीचे होता है लेफ्ट के कंपैरिजन में, ऐसा क्यों, कोई बता सकता है? हम्म, एक तो आयत आपने जो लिखा है ना उसमें पूरी स्पेलिंग गलत है। Lower abdominal cavity on both sides of the vertical column, है जी। फ्रिक्शन, क्या फ्रिक्शन शुभम, किस चीज से फ्रिक्शन, कहाँ तुम्हारे बॉडी में फ्रिक्शन आएगा इसमें? वेरी गुड, क्योंकि हमारे राइट साइड पे लिवर होता है तो राइट साइड का लंग थोड़ा ऊपर होता है और राइट साइड की किडनी थोड़ी नीचे होती है, ठीक है। लंग हो गया ऊपर, किडनी हो गई थोड़ी नीचे। अ, अ, इतना बड़ा ऑर्गन है भाई, डेढ़ केजी का है, उसको अकोमोडेट तो करना है ना, लार्जेस्ट ग्लैंड है वो, ठीक है। फिर अच्छा एक चीज रह गया, देखो ये जो किडनी है इसमें आपका ये जो अन-, इस साइड वाला स्ट्रक्चर है ना, जो कॉन्केव सरफेस है, ये कॉन्केव सरफेस से ब्लड वेसल्स अंदर जाती हैं और यूरेटर बाहर आता है। This concave surface is called as the hilum. तो हाइलम का ना लोकेशन एक बार पूछा हुआ था एक क्वेश्चन में, एनसीईआरटी ने हाइलम की लोकेशन बताई है, मैंने वही चीज शब्दों में लिख दिया है। It is in the centre of inner concave surface. ये किडनी का कॉन्वेक्स सरफेस है, ये किडनी का कॉन्केव सरफेस है, तो कॉन्केव सरफेस के सेंटर में हाइलम होता है जहां से यूरेटर निकलता है यूरिन लेके और ब्लड वेसल्स एंटर करते हैं, सिंपल, ठीक है। फिर हम बात करते हैं अब आयत, अब तुम्हारा क्वेश्चन आया कि पेरिटोनियम तो है लेकिन किडनी के ना खुद की प्रोटेक्टिव कवरिंग है और तीन है, नाम क्या है? सबसे बाहर है रीनल फैसिया, बीच में है फैटी लेयर एडिपोज कैप्सूल और सबसे अंदर है रीनल कैप्सूल। तो these are the three protective coverings, ठीक है। तो जो फैसिया है, फैसिया हमेशा क्या होता है? कनेक्टिव टिश्यू होता है, फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू, तो यहाँ पे भी वही है और इसको अब्डोमेन से पकड़ के रखा है।
जहां भी फैटी लेयर होगा वो क्या करेगा, वो शॉक अब्जॉर्ब करता है, तो यहां भी वही कर रहा है। Renal capsule is made up of white fibrous connective tissue and few elastic fibers. Please आप रीनल कैप्सूल पे ध्यान देना। W I will come to that after I am done with this slide, okay? हाँ, तो आप प्लीज रीनल कैप्सूल पे ध्यान देना क्योंकि एनसीईआरटी कहती है renal capsule is the outermost covering of kidney, okay? यहां पे मैंने क्या बोल दिया, इनर। तो बेटा आप समझने की कोशिश करो, ये किडनी है, किडनी के बाहर ये हो गया, ठीक है, फिर ये एक कवरिंग है और ये एक कवरिंग है। तो these three are protective layers. ये तो प्रोटेक्टिव लेयर हो गए जिसमें सबसे बाहर वाला हो गया फैसिया, आ, बीच वाला हो गया एडिपोज कैप्सूल और अंदर वाला हो गया रीनल कैप्सूल, ठीक है। फार याद रखना, दूर, फार मतलब एफ ए आर, बाहर से अंदर हो गया the three protective layers, renal fascia, adipose capsule and renal capsule. तो अब आपको नजर आ रहा है कि प्रोटेक्शन के रेस्पेक्ट में रीनल कैप्सूल सबसे अंदर है, लेकिन किडनी का सबसे बाहर का लेयर कौन है? रीनल कैप्सूल, है ना, क्योंकि ये रीनल कैप्सूल बिल्कुल किडनी से चिपकी हुई रहती है। मैंने यहाँ दूर दूर बनाया आपको समझाने के लिए, बट किडनी से एकदम चिपकी हुई है, है ना। तो इसीलिए किडनी का outer most layer renal capsule, लेकिन प्रोटेक्टिव लेयर सबसे अंदर का कौन है? रीनल कैप्सूल। तो किस पर्सपेक्टिव में बोला जा रहा है ध्यान देना, प्रोटेक्टिव के पर्सपेक्टिव में अंदर, किडनी के पर्सपेक्टिव में बाहर, ठीक है, ध्यान देना। अच्छा, डब्ल्यू जी पूछ रहे थे कि मैम वो, अ, लोकेशन एक बार और बता दो। तो बेटा देखो, लोकेशन का सीन ये है कि हमारे थोरेसिक वर्टिब्रा होते हैं बारह और लंबार वर्टिब्रा, लोअर बैक वाले वर्टिब्रा होते हैं पाँच। तो हमारी किडनी दो है, वर्टिब्रल कॉलम के दोनों साइड पे, डॉर्सल साइड पे होती है। किसके बीच में? वर्टिब्रा नंबर ट्वेल्व से लेके वर्टि-, वर्टिब्रा नंबर लंबार थ्री के बीच में, ठीक है। थोरेसिक ट्वेल्व से लेके लंबार थ्री के लेवल पे है। हम लोग कंपेयर कर रहे हैं कि इसके लेवल में किडनी का, वर्टिब्रल कॉलम के ले-, के रेस्पेक्ट में किडनी का लोकेशन क्या है, क्योंकि वर्टिब्रा हम गिन सकते हैं, तो जो हम, हम लोग क्वांटिटी गिन सकते हैं उसके रेस्पेक्ट में बता दिया कि भैया टी ट्वेल्व से लेके एल थ्री के बीच में किडनी लोकेटेड होती है, ठीक है। हाँ, now let's talk about the structure of kidney, ठीक है। सेक्शनल व्यू ऑफ किडनी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो किडनी में दो रीजन्स होते हैं, एक बाहर की तरफ रीजन होता है, एक अंदर की तरफ। जो बाहर के तरफ रीजन है, this is the renal cortex, whereas जो अंदर की तरफ रीजन होता है that is renal medulla.
रीनल मेड्यूला जो है वो एक कंटिन्यूअस लेयर नहीं होती, rather it is present in form of pyramids. तो जो मेड्यूला है वो पिरामिड्स के फॉर्म में होती है, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं रीनल पिरामिड। ठीक है, तो रीनल पिरामिड बोलते हैं। और ये देखो, ये हो गया कॉर्टेक्स हो गया और ये पिरामिड हो गया मेड्यूला। अब आपको नजर आ रहा है कि ये एक मेड्यूला, ये दूसरा, दोनों के मेड्यूला के बीच में ये एक कॉर्टेक्स का कंटिन्यूएशन है। So the, the part of cortex that extends between the two renal pyram-, two renal medulla is called as the renal column. Please ध्यान रखना, renal column is the continuation of cortex between two renal pyramids. ठीक है, फिर क्या है पिरामिड में, अच्छा ये साइनसेस, पैपिला, ये सब, ये सब रहने दो, ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाहर देखो रीनल कैप्सूल दिया है। Coming to the other side, other side में क्या दिया है बच्चा, देखो हमें पता है कि हमारी जो नेफ्रॉन है, it is the structural and functional unit of kidney, जितना काम है वो यही करेंगे। ठीक है, तो नेफ्रॉन आपको क्या दिख रहा है, नेफ्रॉन का कुछ पार्ट कॉर्टेक्स में होता है, कुछ पार्ट मेड्यूला में। तो ये हम बाद में बात करेंगे, कितना मेड्यूला में कितना कॉर्टेक्स में, कल बात करेंगे। लेकिन अभी तो नजर आ रहा है ना कि ये जो है दिस इज द कॉर्टेक्स और अंदर जो है मेड्यूला है। तो नेफ्रॉन जो है दोनों नेफ्रॉन के कुछ पार्ट्स कॉर्टेक्स में होते हैं, कुछ मेड्यूला में। ठीक है, फिर क्या है, फिर एक सेकेंड में ना, हम्म, चलो हाँ ठीक है, फिर क्या है देखो, तो नेफ्रॉन का एक पार्ट होता है कलेक्टिंग डक्ट। तो एक अभी फिलहाल एक पिरामिड में आपको एक नेफ्रॉन दिखा रखा है, बट मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स होते हैं एक किडनी में। तो इसका मतलब एक पिरामिड में सौ तो होंगे कम से कम, है ना। तो सौ कलेक्टिंग डक्ट कहाँ खुलते हैं, at the base of pyramid. तो आप एक चीज अच्छे से सुन लो, ये जो रीनल मेड्यूला जो है which is in the form of, which is in the form of pyramid, उसका जो एपेक्स है ना, ये वाला रीजन नहीं दिख रहा, हम्म, ये वाला रीजन, इस रीजन को हम कहते हैं रीनल पैपिला। ठीक है, जो ये जो ए, ए, ऐसा है ना पिरामिड ऐसा है, तो पिरामिड का जो ये एपेक्स है ना, एपेक्स को हम कहते हैं पैपिला, रीनल पैपिला। आप लोगों को कंफ्यूजन होती है इस चीज़ में, इसीलिए बता रही हूँ, कंफ्यूजन दूर कर रही हूँ। तो जितने कलेक्टिंग डक्ट हैं वो पैपिला में खोलते हैं।
पैपिला जो है वो माइनर कैलिक्स में खुलता है, जो ये आपको दिख रहा है फनल जैसा स्ट्रक्चर। बहुत सारे छोटे छोटे कैलिक्स बड़े कैलिक्स में खुलेंगे, मेजर कैलिक्स। बहुत सारे major calyx open into a wide funnel shaped area called as the renal pelvis. तो एनसीईआरटी ने एक लाइन लिखी है, hilum opens into a broad funnel shaped area called pelvis, which is correct. क्योंकि मैंने तुमको क्या बताया था, इनर कॉन्केव सरफेस के सेंटर में हाइलम है, जहां से आर्टरी ब्लड वेसल्स अंदर आएंगी, यूरेटर बाहर निकलेगा। तो हाइलम, जैसे ही आप हाइलम से अंदर घुसोगे एक बड़ा सा फनल शेपेड एरिया दिखेगा, वो क्या है, उसी को कहा गया है पेल्विस। सिंपल सी बात है, जैसे सपोज तुम्हारा कमरा है, तुम्हारा कमरा बहुत बड़ा है, बता रही हूँ आयत, तुम्हारा कमरा बहुत बड़ा है और डोर है, डोर इज द हाइलम, और डोर से अंदर आते ही broad funnel shaped area is the pelvis. ये पेल्विस डिवाइडेड होता है into major and minor calyx, ठीक है। फिर रीनल पेल्विस के बाद क्या है, यूरिन आ जाता है यूरेटर में, यूरेटर से यूरिनरी ब्लैडर और यूरिनरी ब्लैडर से फिर चला जाएगा बाहर थ्रू द यूरेथ्रा। ये है पूरा का पूरा तुम्हारा एक्सटर्नल एंड इंटरनल स्ट्रक्चर, ठीक है। बट हम इसको वर्ड्स में भी देखते हैं। देखो इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है, renal pelvis is a broad funnel shaped area inner to hilum. अभी बताया, दरवाजा खोलो, दरवाजा हाइलम है और अंदर कमरा है, तो कमरा is the pelvis. The projections are called as calyces. इसके जो ऐसे प्रोजेक्शंस हैं उनको कैलिसेस बोलते हैं। अंदर जो है दो रीजन्स हैं, मेड्यूला और बाहर कॉर्टेक्स है। कॉर्टेक्स जो है आउटर है, मेड्यूला इनर है। The medulla is divided into conical masses, इसीलिए मेड्यूलरी पिरामिड कहलाता है। और दो मेड्यूलरी पिरामिड के बीच में कॉर्टेक्स एक्सटेंड करता है एंड उस एक्सटेंशन को हम renal column, columns of Bertini बोलते हैं, ठीक है। Cortex region which is close to the medulla. अब क्या है देखो, मैं एक बना रही हूं आपके लिए, ठीक है। हम्म, ये मेड्यूला है, ये कॉर्टेक्स है। तो ये वाला रीजन, कॉर्टेक्स का वो रीजन जो मेड्यूला के पास है, उसको हम कहते हैं जक्स्टा मेड्यूलरी रीजन। तो जक्स्टा मेड्यूलरी रीजन जो है वो एक्चुअली में कॉर्टेक्स का वो रीजन है जो मेड्यूला के पास है, ठीक है। और पिरामिड का base is towards the cortex. तो देखो ये पिरामिड का बेस है, ये पिरामिड का एपेक्स है, and the apex is called as renal papilla. So the renal papilla opens into the minor calyx, minor खुलेगा मेजर में, मेजर खुलेगा, uh, रीनल पेल्विस में, रीनल पेल्विस से यूरेटर निकलेगा, यूरिनरी ब्लैडर जाएगा, यूरेथ्रा के थ्रू यूरिन बाहर। तो इस पूरे लोकेशन में होता है ट्रांजिशनल एपिथेलियम, ठीक है, जिसको हम यूरोथीलियम भी कहते हैं। Medulla calyces are also present in each kidney.
हैं आयत, क्या पूछने की कोशिश कर रहे हो? हम्म, मैंने बोला रीनल पेल्विस का, सपोज तुम्हारा कमरा पेल्विस है, कमरे से तीन दरवाजे निकले तो वो तीन एक्स्ट्रा दरवाजे या तीन विंडो है, तो वो तीन विंडो क्या है? कैलिक्स है। दर, आपका दरवाजा हो गया, जिस दरवाजे से आप एंटर करोगे वो हाइलम है। Your room is the pelvis, pelvis के तीन विंडोज हैं which is the calyx. Window में भी अगर छोटे छोटे और विंडो बना दूं, तीन विंडो से और मैं हर विंडो से और दो विंडो निकाल दूं तो वो माइनर कैलिक्स है, ठीक है। ऐसे इमेजिन करो, जस्ट लाइक अ रूम, ठीक है। देखो अभी क्लियर हो जाना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूरेटर की। तो यूरेटर भी एक पेयर है, एक किडनी से एक आता है, वाइट कलर का होता है, मस्कुलर ट्यूब्स हैं, मसल्स होते हैं इसमें, smooth muscles, 25 to 30 centimetre in length, 3 millimetre in diameter. Hilum से अराइज होता है, descends along the abdominal wall. तो होता क्या है कि ये तुम्हारा डॉर्सल वॉल है, ये है किडनी, ठीक है। तो ये जो यूरेटर है ये यहाँ से निकला, ये अब्डोमिनल वॉल से चिपक के बिल्कुल फिर आके यूरिनरी ब्लैडर में खुलता है, ठीक है। बात समझ आई कैसे आ रहा है? हाँ, तो बिल्कुल हाइलम से निकला, ठीक है। हाइलम से निकलने के बाद अब्डोमिनल वॉल से चिपक के नीचे की तरफ आएगा और फिर यूरिनरी ब्लैडर के एक ट्राइगोन रीजन में खुलेगा। क्या होता है अभी नेक्स्ट स्लाइड में देख लेंगे, trigone region. ABC blood group बेटा, सी ब्लड ग्रुप कुछ नहीं होता और एबी ब्लड ग्रुप अभी पढ़ा नहीं रही। तो तीन वॉल्स होते हैं, बाहर होता है fibrous which is made up of external adventitia, बीच में स्मूथ मसल है और अंदर ट्रांजिशनल एपिथेलियम है, म्यूकोसा लेयर कहा जाता है, सिंपल, ठीक है। तो अब बात आती है यूरिनरी ब्लैडर की। यूरिनरी ब्लैडर सिंगल है, इसका साइज और शेप वेरिएबल होता है क्योंकि यूरिन का यूरिन कितने वॉल्यूम में स्टोर है उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। फिर इसके तीन पार्ट्स होते हैं। What are the three parts? Apex, fundus and neck, ठीक है। तो ये हो जाता है एपेक्स, ठीक है, ये हो जाती है हमारी बॉडी, ठीक है, और ये हो जाता है neck. These are the three parts of the urinary bladder. Is dorsal wall same as abdominal wall? हाँ हाँ करंत, ये भी अब्डोमिनल वॉल, ये भी अब्डोमिनल वॉल, ये वेंट्रल साइड का, ये डॉर्सल साइड का, सिंपल, ठीक है करंत, I hope I am clear, simple चीज है, ठीक है। हम्म। अब क्या है, ये जो बॉडी रीजन है ना, बॉडी रीजन में आपको ये एक ट्रायंगुलर एरिया जो मुझे भी नहीं नजर आ रहा तो तुम्हें कहाँ से आएगा, कलर चेंज करने दो, ठीक है।
हम्म, ये आपको एक ट्रायंगुलर एरिया नजर आ रहा है, ये ट्रायंगुलर एरिया है जहाँ यूरिन स्टोर होता है। तो both the urinary bladders open here. इस रीजन को कहा जाता है ट्राइगोन रीजन। तो ये है ट्राइगोन, जहाँ पे यूरिनरी यूरिन स्टोर होगा और यूरिन, अ, यूरेटर्स खुलेंगे, ठीक है। फिर क्या लिखा है, फिर लिखा है कि भाई नेक में दो स्फिंक्टर्स हैं। स्फिंक्टर्स मतलब क्या, मतलब दरवाजे हैं which will regulate the opening and closing of urethra. तो जब वो बंद होंगे तो यूरिन अंदर रहेगा, जब वो खुल जाएँगे तो हम यूरिन पास आउट कर सकते हैं। तो देखो एक स्फिंक्टर यहाँ पे, एक इंटरनल स्फिंक्टर यहाँ पे होता है और एक्सटर्नल स्फिंक्टर यहाँ पे है, दो स्फिंक्टर होता है, ठीक है। और फिर ये यूरेथ्रा हो जाता है, ठीक है। This is the urethra and this is the orifice. तो neck leads into the urethra और यूरेथ्रा के ओपनिंग से हम यूरिन बाहर एलिमिनेट कर देते हैं, ठीक है। इसमें भी तीन वॉल्स हैं which is innervated by both S N S and P S N S. बच्चों अगर तुम लोगों ने अटेंड की है वो वाली क्लास जिसमें अभिषेक जी आपको मैं यहाँ से दफ़ा कर सकती हूँ, तो इसीलिए तमीज़ से पेश आइए, ठीक है। किसी को डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी तैयारी हो गई है तो वेल एंड गुड, बाकी बच्चों का भी भला होने दीजिए। ऐसे बच्चों, बाकी बच्चों से बोल रही हूँ, ऐसे बच्चे होते हैं ना जो खुद तो पढ़ लेते हैं, ठीक है, और बाकियों को पढ़ने नहीं देते, ठीक है। हम्म, तो क्या है देखो, मैं बात कर रही थी कि आपको मैंने न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में बताया था about the A N S. A N S के दो पार्ट्स होते हैं, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक। अब ये दोनों तरह के न, अ, जो हम कह सकते हैं नर्व्स जो हैं यहाँ यूरिनरी ब्लैडर में आते हैं, ठीक है। जब एस एन एस एक्टिवेट हो जाएगा तो क्या होगा, याद है आपको, नो मिक्चुरेशन नथिंग, वेरस जब पी एस एन एस एक्टिव होगा तब मिक्चुरेशन होगा। ये आप जाके टेबल देख लेना, तीन लेयर्स हैं, which is again आपको ध्यान देना है सिर्फ इनर म्यूकोसा पे कि भैया यहाँ पे भी ट्रांजिशनल एपिथेलियम है, यूरिनरी ब्लैडर में भी ट्रांजिशनल एपिथेलियम है, and the muscular layer is called as the detrusor muscle, ठीक है। डेट्रूसर मसल होता है यूरिनरी ब्लैडर में, so the smooth muscle layer is actually the detrusor muscle, ठीक है, called as detrusor muscle. Last हम बात करेंगे यूरेथ्रा की। तो यूरेथ्रा क्या है, सिंगल है, एक ही है। यूरेथ्रा सिर्फ मैमल्स में होता है, so it is a mammalian character, ठीक है। रेप्टाइल्स, बर्ड्स और एम्फीबियंस में क्या है, उनके पास क्लोएका होता है जहां पे यूरिनरी सिस्टम या एक्सक्रीटरी सिस्टम, अ, रिप्रोडक्टिव सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम Open in the same chamber and that chamber is called as cloaca in amphibians, reptiles and birds. It is only the mammals who have a urethra. ठीक है, तो this starts from the neck of urinary bladder, opens to the outside. Male और फीमेल के केस में यूरेथ्रा में थोड़ा सा फर्क है। मेल के केस में it is longer, 20 centimetres, it carries urine as well as semen, तो इसीलिए इसको हम कहते हैं यूरिनोजेनाइटल डक्ट। और ऑरिफिस तो भैया यूरिनोजेनाइटल अपेर्चर हो गया, ठीक है। फिर बात आती है फीमेल्स में छोटा सा यूरेथ्रा होता है, टू टू फोर सेंटीमीटर्स का, सिर्फ यूरिन कैरी करता है। तो ये आपको ध्यान देना है कि मेल ह्यूमन के केस में यूरिनोजेनाइटल डक्ट है और फीमेल ह्यूमन के केस में यूरेथ्रा है, ठीक है। मेल के केस में यूरिन और स्पर्म्स दोनों कैरी करेगा, फीमेल्स में तो ऐसा कुछ भी नहीं है, अलग-अलग है, ठीक है। चलो जी, तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली हैं, क्लियर है। With that I will see you tomorrow, जहाँ पे मैं आपको टॉपिक्स पढ़ाऊंगी। टुमारो क्या-क्या टॉपिक्स हम कवर करेंगे, कल 1 पी एम हम कवर करने वाले हैं यूरिन फॉर्मेशन, ठीक है, हम कवर करने वाले हैं काउंटर करंट मैकेनिज्म और the mechanism of concentration of urine, ठीक है, और फिर हम कवर करेंगे मिक्चुरेशन, हम कवर करेंगे रेगुलेशन, बहुत सारे important important topics and disorders. तो आज तो भैया आपके लिए स्टार्टर्स था कि रिवाइज करा दूं कि क्या-क्या स्ट्रक्चर्स होते हैं, कहाँ होते हैं, क्या होता है, कैसा होता है। कल ये सारे ऐसे टॉपिक्स जिससे 100% क्वेश्चन आना श्योर है, ठीक है। चलो, I will see you tomorrow, all the best, bye.